chole bhature हर कोई चाहता है कि जैसे मार्केट में छोले भटूरे बनते हैं, वैसे ही हम भी घर पर बनाएँ। हर बार ट्राई करते हैं, बट प्रॉपर तरीके से नहीं बना पाते हैं। तो आज मैं आपको छोले भटूरे बनाने की इतनी आसान रेसिपी बताऊँगा, उससे आपके भटूरे फूले फूले तो बनेंगे बनेंगे, छोले बहुत ही टेस्टी बनेंगे। इस रेसिपी की खासियत क्या है कि चनों को आपको ना तो भिगोने की ज़रूरत है, ना ही भटूरों का डो लगा के उसको रेस्ट देने की ज़रूरत है। आप इनको इंस्टेंट साथ साथ में बना पाएँगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप चने लिए हैं, काबुली चने का मैं यूज़ कर रहा हूँ। चनों को अच्छी तरह से आपने पहले धो लेना है, दो से तीन पानी से। धोने के बाद आप इनको डायरेक्टली कुकर में डाल दीजिए और इसके बाद आपने इसमें पानी ऐड करना है। पानी का यूज़ आपने थोड़ा सा ज़्यादा करना है क्योंकि चने बॉयल होने के बाद ये अच्छे से फूलते भी हैं। तो ये देखिए पानी भी ऐड कर दिया है। साथ में आपने इसमें आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करना है। थोड़ा सा इसमें कलर वाली मिर्ची ऐड करेंगे, देगी मिर्च पाउडर, थोड़ा सा आपने इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना है। इसके साथ में एक से दो छोटे चम्मच आप इसमें ऑयल या घी डाल दीजिए, इससे चने फटते नहीं है और जब कुकर में सीटी आती है ना, पानी बाहर नहीं आता है। एक तेज पत्ता, एक बड़ी इलायची, इसके साथ में एक स्टिक आपने दालचीनी की ऐड करनी है। तीन से चार आप इसमें लौंग डाल दीजिए और तीन से चार आपने इसमें छोटी इलायची डालनी है। खड़े मसालों से फ्लेवर अच्छा आता है चनों के अंदर जब तक ये बॉयल होंगे। ऊपर से कवर कर देंगे और एक बिस्ला आपने हाई फ्लेम में लगवानी है और उसके बाद आपने पच्चीस से तीस मिनट तक लो फ्लेम में इनको पकने देना है। और यहाँ पे मैंने 750 ग्राम मैदा लिया है, उसमें आपने आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करना है, एक छोटा चम्मच इसमें शुगर ऐड करेंगे और थोड़ी सी आपने इसमें कसूरी मेथी ऐड करनी है। कसूरी मेथी से भटूरों में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। आधा छोटा चम्मच आपने इसमें अजवाइन ऐड करनी है। मैदे से बनी हुई चीज़ें खाते हैं ना, जल्दी डाइजेस्ट नहीं होती है तो ये डाइजेशन का काम करेगी। एक छोटा चम्मच आपने इसमें बेकिंग पाउडर डालना है। बेकिंग पाउडर से आपके जो भटूरे बहुत ही बढ़िया तरीके से फूलेंगे और अगर आपके पास बेकिंग सोडा हो तो बेकिंग सोडा का यूज़ भी आप भटूरे बनाने के लिए कर सकते हैं। अच्छी तरह से मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लिया है। फिर हम इसमें एक कप दूध ऐड करेंगे। दूध से आपके जो भटूरे ना बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे और एक मिठास भी आती है भटूरे खाने में। साथ में आपने इसमें एक कप पानी भी ऐड कर देना है। तो कभी भी आप डो लगाते हैं तो डो लगाने के लिए पानी आपने थोड़ा थोड़ा करके डालना है। यहाँ पे अच्छी तरह से दूध और पानी को मिक्स कर लेते हैं। देखिए मैदे को मैंने पहले इकट्ठा कर लिया है। अब हम गलती क्या करते हैं, मैदे को बहुत ज़्यादा गूंदते हैं। तो मैदे को आप जितना ज़्यादा गूंदेंगे उतना ही मैदा टाइट होता चला जाता है। तो देखिए इकट्ठा करने के बाद मैदे के ऊपर आपने ऑयल लगाना है। ऑयल लगाने से मैदा जो परात के साथ नहीं चिपकेगा, हाथों से भी नहीं चिपकेगा और मैदे को कम से कम 20 से 25 बार आपने जोर जोर से पटकना है। देखिए इस तरह से, इस तरह से मैदे को पटकेंगे ना, आपका जो डो है अपने आप ही सेट हो जाएगा और आपको गूंदने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी और अच्छे तरह से आपका डो नरम भी हो जाएगा। ये देखिए आप देख सकते हैं कितने अच्छी तरह से हमारा डो है सेट हो चुका है। तो यही तरीका होता है भटूरे का डो लगाने का, मैदा गूंदने का। और इसके बाद आपने एक बाउल में ऑयल लगा लेना है थोड़ा सा और इस डो को बॉल में रख देते हैं ताकि हमारा जो डो है बॉल के साथ ना चिपके। हल्का सा ऊपर भी थोड़ा सा ऑयल लगा देते हैं ताकि हमारा जो डो है ना ऊपर से सूखे ना। कवर कर दीजिए। तीस मिनट का रेस्ट देना है आपने इस डो को। तब तक चने बना लेते हैं। दो प्याज और तीन टमाटर लिए मैंने ग्रेवी बनाने के लिए। तो टमाटरों को आपने पीस लेना है और ये जो प्याज है इसको आपने फाइन चॉप कर लेना है, बारीक काट लेना है। यहाँ मैंने कढ़ाई ली है, उसमें दो से तीन बड़े चम्मच ऑयल ऐड करेंगे।
जैसे आपका ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए, एक छोटा चम्मच आपने इसमें साबुत जीरा ऐड करना है। थोड़ी सी आपने हींग डालनी है अच्छा फ्लेवर तो आएगा आएगा, डाइजेशन के लिए बड़ी होती है। इसके साथ में आपने बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम टू हाई रखनी है और मीडियम टू हाई फ्लेम में प्याज को तब तक पकाना है जब तक प्याज का जो कलर है लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो जब तक प्याज पक रहा है तब तक मसाला तैयार कर लेते हैं। आधा छोटा चम्मच आपने हल्दी पाउडर लेना है, एक छोटा चम्मच आपने कलर वाली मिर्च लेनी है, ये तीखी नहीं होती है ज़्यादा। इसके साथ में एक छोटा चम्मच भर के आप इसमें धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच आपने इसमें जीरा पाउडर डालना है। थोड़ी सी रोस्ट की कसूरी मेथी भी ऐड कर देते हैं। और अगर आप चनों को थोड़ा सा ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो आधा छोटा चम्मच आपने इसमें लाल तीखी मिर्च पाउडर डालना है। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करेंगे, पानी के साथ आपने चनों को घोल लेना है, अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इससे मसाले जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे और पकने में टाइम भी नहीं लगता है और मसाले जलते भी नहीं है। और ये देखिए, आप देख सकते हैं प्याज का कलर यहाँ पे थोड़ा सा चेंज होना शुरू हो चुका है। तो इसके बाद आपने इसमें ना थोड़ी सी बारीक कटी हरी मिर्च डालनी है। एक छोटा चम्मच आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दीजिए और अदरक लहसुन के पेस्ट को आपने मीडियम फ्लेम में अच्छी तरह से पकाना है। जब तक आपका पेस्ट पकेगा ना तब तक प्याज में बहुत ही बेहतरीन कलर आ जाएगा। तो ये देखिए प्याज का जो कलर है लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसके बाद आपने पहले इसमें मसाले ऐड करने हैं और बाउल में थोड़े से मसाले चिपके रह जाएंगे, थोड़ा सा पानी डालिए, उन मसालों को भी ऐड कर दीजिए। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है, मसालों को तब तक पकाना है जब तक अच्छी तरह से पकने के बाद ऑयल ना छोड़ दें। तो ये देखिए मसालों ने ऑयल छोड़ दिया है। फिर आपने इसमें पीसे हुए टमाटर ऐड कर देने हैं और साथ में आपने इसमें आधा छोटा चम्मच नमक भी ऐड कर देना है। अब आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है और हाई फ्लेम में आपने टमाटरों को भी अच्छी तरह से पकाना है जब तक टमाटर भी पकने के बाद ऑयल ना छोड़ दें। ऊपर से कवर कर दीजिए, तीन से चार मिनट तक इनको पकने दीजिए। और हमारे चनों को पकते हुए लगभग यहाँ पे पच्चीस मिनट हो चुके हैं। चेक करेंगे चने पके हैं नहीं पके हैं। तो ये देखिए चने हमारे अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं, अच्छे से पक चुके हैं। और एक बात, कभी भी चनों को बॉईल करते हैं प्रेशर कुकर का प्रेशर अपने आप नहीं निकालना है आपने, जैसे प्रेशर ख़त्म हो जाता है ना तभी निकालना है। देखिए कितने सॉफ्ट हो चुके हैं चने हमारे। तो जब भी आपके पास चने भिगोने का टाइम ना हो तो आप इनको ऐसे भी बॉईल कर सकते हैं। और ये देखिए लगभग चार से पाँच मिनट तक मैंने मसालों को पका लिया है और हमारे मसाले अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है, बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है। फिर आपने इसमें आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर डालना है। आमचूर पाउडर की जगह आप अनारदाना पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं। ये जो भटूरे वाले चने हैं थोड़े से ना खट्टे होने चाहिए तभी अच्छे लगते हैं खाने में। फिर आपने इसमें चने ऐड करने हैं, तो पानी नहीं अभी डालना है आपने इसमें, थोड़े से चने डाल दीजिए और इन चनों को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब इसके बाद आपने ना इन चनों को थोड़ा सा मैश कर लेना है। मैश करने से आपके चनों की ग्रेवी में अच्छी थिकनेस तो आएगी आएगी, अच्छा टेस्ट भी आएगा। और ये देखिए अच्छे से चनों को मैंने मैश कर लिया है। इसके जो बचे हुए चने हैं वो भी पानी के साथ इसके अंदर ऐड कर देते हैं। अब कई बार क्या होता है कि जब हम चने बॉयल करते हैं तो उनमें ना पानी ज़्यादा हो जाता है। अगर पानी ज़्यादा हो जाए तो आप पानी को पहले ही निकाल लीजिए और ये देखिए चनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, ऊपर से कवर कर दीजिए। तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम इनको पकने दीजिए ताकि ग्रेवी और चने आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो जो भटूरे वाले चने हैं, थोड़े से थिक बनाने आपने, ज़्यादा पतले नहीं बनाने हैं, ताकि जब हम चनों के साथ भटूरों का वाइट बनाए ना तो अच्छा वाइट बने। लास्ट में आपने इसमें थोड़ा सा धनिया डालना है, बारीक कटा हरा धनिया, थोड़ा सा आपने इसमें गर्म मसाला पाउडर डालना है, अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अगर आप इसमें चना मसाला डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वैसे गर्म मसाला डालते हैं तो चना मसाला डालने की ज़रूरत नहीं होती है। तो इस तरह से आपने भटूरे वाले जो चने हैं ना, वो बना के तैयार करने हैं। देख लीजिए थिकनेस, इतनी ही थिकनेस होनी चाहिए इनके अंदर। तो चलिए अब मैं आपको ना भटूरे बनाने का तरीका बताता हूँ। भटूरे कैसे बनाने हैं, दो तरीकों से भटूरे बनाए जाते हैं। आधे घंटे का रेस्ट दिया था मैंने मैदे को, ज़्यादा देर तक रखना चाहे ज़्यादा देर भी रख सकते हैं, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, बट आधा घंटा का रेस्ट आपने ज़रूर देना है इसको। तो सबसे पहले टेबल के ऊपर हल्का सा मैदा स्प्रिंकल करेंगे। सबसे पहले हम इसके पेड़े बनाएंगे। पेड़े बनाना मेन होते हैं इसके, कैसे भटूरे के पेड़े बनाने हैं देखिए वो भी दिखाता हूँ। आपने ज़्यादातर हलवाई लोग देखे होंगे, देखिए इस तरह से मैदे को इकट्ठा करते हैं और ज़ोर से दबाते हैं इसको ना, जैसे ज़ोर से दबाएंगे पेड़ा अपने आप ही राउंड हो जाता है। ज़्यादा राउंड करने की ज़रूरत नहीं होती इसको। ये देखिए तो इस तरह से आपने ना पेड़े बनाने हैं। और ये देखिए हल्की सी शेप दे दीजिए, ज़्यादा ज़ोर से नहीं घुमाना है, बस इस तरह से बिल्कुल सिंपल है पेड़े बनाना। इस तरह से पेड़े बनाएंगे, साथ साथ में ही भटूरे बना सकते हैं। हल्का सा ऊपर ऑयल लगा देते हैं ताकि पेड़े ऊपर से सूखे ना, क्योंकि एकदम से सारे भटूरे तो आप बना नहीं सकते, के करके बनाएंगे ना। ऊपर से कवर करके रख दीजिए, दो से तीन मिनट का रेस्ट दीजिए। अब पहला तरीका बताता हूँ। देखिए पेड़ा लेना है आपने, उसके ऊपर ऑयल लगाना है। ऑयल लगाने के बाद आपने इसको इस तरह से दबाना है देखिए, और साइडों को ना पतला कर लीजिए। जो साइड होती हैं उनको आपने पतला करना है। हाथों के ऊपर घुमाएंगे इस तरह से, इस तरह से घुमा के भी आप भटूरे बना सकते हैं। ज़्यादातर हलवाई लोग ना इसी टेक्निक का यूज़ करते हैं और हम भी होटल और रेस्टोरेंट में इसी तरह से बनाते हैं, बट घर में ना इस तरीके से हम भटूरे नहीं बना पाते हैं। तो आपको दूसरा तरीका बताता हूँ, सिंपल सा तरीका। हल्का सा टेबल के ऊपर मैदा डस्ट कीजिए। देखिए पेड़े को आपने बड़े आराम से दबाना है इसको, साइडों को हल्का सा पतला कर लीजिए। पतला करने के बाद आपने इसको बेलन से बेलना है। देखिए बड़े आराम से बेलना है इसको, ज़्यादा जोर लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि सॉफ्ट होता है मैदा। और हम जो होटल और रेस्टोरेंट भटूरे बनाते हैं लंबे बनाते हैं, आप गोल बनाना चाहें गोल भी बना सकते हैं। बेलने के बाद आपने ना इसकी साइडों को हल्का सा दबा लेना है। दबाने से ना मैदा इकट्ठा नहीं होता है। ये देखिए इस तरह से पकड़िए और पकड़ के इसको हल्का सा हाथों के ऊपर घुमा लीजिए। अगर आपने मेरे बताए हुए तरीके से डो लगाया हुआ, आसानी से आप इसको हाथों के ऊपर घुमा पाएंगे। और इसके बाद देखिए ऑयल को आपने अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। भटूरे को दबाइए इस तरह से, देखिए जैसे आप इसको दबाएंगे हल्का सा आपने ऊपर से ऑयल स्प्रिंकल करना है। देखिए इस तरह से ऑयल को फेंकते जाएंगे, भटूरा अपने आप ही फूल जाता है और पलटने की भी ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि भटूरा एकदम से पक जाता है। तो इसी तरह से आपने सारे भटूरों को बना लेना है और गर्मा गर्म चनों के साथ सर्व कर देना है। तो वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा।